Very good evening friends, आज हम करेंगे सेट नंबर वन जो कि आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड है। सब टॉपिक रहेगा भारतीय संस्कृति के प्रमुख उन्नायक। तो आज से हम आर्ट एंड कल्चर पर भी फोकस कर रहे हैं, इस टॉपिक को भी स्टार्ट कर दिया गया है। अगर अभी तक आप इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ सबसे पहले आप चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब आप जरूर करें। अब यहाँ पर 10 से 11 डिफरेंट टॉपिक्स के आपको MCQ क्वेश्चनियर मिलेंगे। सबसे पहले आपको हिमाचल प्रदेश का जीके डिटेल में सेट वाइज करवाया जा रहा है। आपको ancient Indian history, medieval Indian history, polity, economy, art and culture, geography, इस तरह के और जनरल साइंस, इस तरह के टोटल 10 से 11 टॉपिक्स आपको यहाँ पर तैयार करवाए जाएंगे विद MCQ फॉर्म में और सेट वाइज। ठीक है, कोई क्वेश्चन भी नहीं छूट पाएगा आपका, सभी क्वेश्चन हम कवर करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो भी क्वेश्चंस एग्जाम में अपेयर हो चुके हैं, तो most important video plus channel है आपके लिए। तो सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब आप कर लीजिए ताकि कोई वीडियो आपसे मिस ना हो, नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और सबसे पहले आप वीडियो आप देखें। अब स्टार्ट करते हैं हम आज का फर्स्ट क्वेश्चन। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक आप जरूर कीजिए। कोई डाउट हो या कोई क्वेश्चन गलत हो गया हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप पक्का लिखिए। स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे इंपॉर्टेंट सेकंड क्वेश्चन, गुरु नानक का उत्तराधिकारी कौन था? Again most important question, confuse question भी है। गुरु नानक देव जी के जो उत्तराधिकारी थे वो थे गुरु अंगद। और गुरु अंगद ने जो इनकी लिपि है गुरुमुखी, ठीक है, इस चीज को याद रखिएगा, गुरुमुखी लिपि बनाई थी। ठीक है, तो गुरुमुखी में लिपि गुरु अंगद देव ने बनाई थी, इस चीज को याद रखिए, और वो गुरु नानक देव जी के उत्तराधिकारी थे। आगे मूव करते हैं थर्ड क्वेश्चन, राजा राममोहन राय संस्थापक थे। तो राजा राममोहन राय संस्थापक थे ब्रह्म समाज के। ठीक है, ये क्वेश्चन कई बार रिवर्स में भी पूछा गया है, who was the founder of Brahmo Samaj, Brahmo Samaj के संस्थापक कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा राजा राममोहन राय। बट यहाँ पर राइट आंसर है आपका राजा राममोहन राय संस्थापक थे ब्रह्म समाज के। आगे मूव करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालानुक्रम है? तो सही कालक्रम जो है वो है शंकराचार्य जी, उसके बाद रामानुज, उसके बाद चैतन्य। ठीक है, तो ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट हो जाएगा। आगे मूव करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ, प्रार्थना समाज के संस्थापक थे कौन? तो प्रार्थना समाज के संस्थापक थे आत्माराम पांडुरंग, ऑप्शन फर्स्ट। आगे मूव करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन, अमीर खुसरो क्या थे? तो अमीर खुसरो एक कवि भी थे, इतिहासकार भी थे और संगीतज्ञ भी थे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी में सभी, उपयुक्त सभी।
आगे मूव करते हैं, महावीर की माता कौन थी? तो महावीर की जो माता थी उनका नाम था त्रिशाला। इस चीज को ध्यान रखिएगा, option B Trishala is the right answer. आगे मूव करते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, राग मियाँ की मल्हार का रचयिता किसे माना जाता है? तो जो राग मियाँ की मल्हार है एक रचना है, उसके रचयिता है तानसेन। तो ऑप्शन फर्स्ट आपका ठीक हो जाएगा तानसेन। राग मियाँ की मल्हार का संबंध और इसके रचयिता है तानसेन। आगे मूव करते हैं नाइन्थ क्वेश्चन, खालसा की स्थापना किसने की? तो जो खालसा पंथ है उसकी स्थापना की थी ऑप्शन फर्स्ट गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना की थी, इस चीज को याद रखिएगा। आगे मूव करते हैं, सिख गुरु अर्जुन देव किसके शासनकाल में थे? तो सिख गुरु अर्जुन देव जो थे वो थे जहांगीर के शासन में। जब जहांगीर मुगल शासक थे उस समय अर्जुन देव सिखों के गुरु थे। तो ऑप्शन डी राइट आंसर। आगे मूव करते हैं, गुरु गुरु गोविंद सिंह थे। तो गुरु गोविंद सिंह के बारे में कुछ फैक्ट्स हैं, इनको आप डिटेल में आप एक बार समझ लीजिएगा। सिखों के दसवें और अंतिम गुरु थे, बिल्कुल सही। सिखों की आंतरिक काउंसिल खालसा पंथ के संस्थापक थे, बिल्कुल सही। और दशम जो ग्रंथ है उसके रचयिता थे। तो उपयुक्त सभी सही हैं। कई बार ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है, who was the founder of Dasham Granth, या किसने में दशम जो ग्रंथ है उसकी रचना की, तो गुरु गोविंद सिंह इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आपका ऑप्शन डी राइट है। आगे मूव करते हैं, सिखों के किस गुरु का जन्म पटना साहिब में हुआ था? तो पटना साहिब में जन्म हुआ था गुरु गोविंद सिंह जी का। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। आगे मूव करते हैं, दक्षिण भारत के अलवार कौन थे? तो दक्षिण भारत के जो अलवार संप्रदाय है बेसिकली वो है संत। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा आपका संत। ठीक है, आगे मूव करते हैं अपने फोर्टीन्थ क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किसका मिलान गलत है? तो देखिए, नामदेव जो हैं वो एक महाराष्ट्र के संत थे, चैतन्य बंगाल के, नरसिंह मेहता गुजरात के, और जो वल्लभाचार्य हैं वो गुजरात के नहीं हैं। तो ये मिलान गलत है, तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। आगे मूव करते हैं, ज्ञान प्राप्ति से पूर्व महावीर का नाम क्या था? तो ज्ञान प्राप्ति से पूर्व महावीर का नाम था वर्धमान। इस चीज को याद रखिएगा। ऑप्शन फर्स्ट ठीक हो जाएगा आपका यहाँ पर वर्धमान। आगे मूव करते हैं, निम्नलिखित में से कौन संत महाराष्ट्र से थे? तो देखिए, व्यास जी, त्यागराज जी और मैत्रेयी, ये तीनों महाराष्ट्र से नहीं है। तुकाराम जो थे, संत तुकाराम, उनका संबंध है महाराष्ट्र से, इस चीज को ध्यान रखिएगा। आगे मूव करते हैं, बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? तो महात्मा बुद्ध जो थे उनका बेसिक जो वंश था वो था शाक्य वंश। ठीक है, वो शाक्य वंश से रिलेटेड थे, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा शाक्य।
अठारहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। महावीर का जन्म किस घराने में हुआ था? तो महावीर कोई संत नहीं थे, कोई पंडित नहीं थे, महावीर क्षत्रिय थे। तो इनका जन्म हुआ था क्षत्रिय राजघराने में, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। अपने नाइनटीन्थ क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। नाइनटीन्थ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो संत कबीर जो हैं उनका जन्म हुआ था वाराणसी। वैसे संत कबीर के बारे में ऐसा है कि कोई पुख्ता सबूत नहीं है कि उनके जन्म कहाँ है, उनका जन्म कहाँ हुआ था, कौन उनके माता पिता थे, उनको एडॉप्ट किया गया था, बट फिर भी हिस्टोरिकली जो थोड़े बहुत प्रमाण है उसके अकॉर्डिंग इनका जन्म हुआ था वाराणसी में। Twentieth question, last question, important question, निम्नलिखित में से किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि जो भी भक्ति संत थे वो लोकल वो डायलेक्ट्स में बात करते थे। महाराष्ट्र के जो संत है वो मराठी में, जो तमिल के थे वो, वो तेलुगु में, तमिल में। बट किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया? तो राइट आंसर है रामानंद। रामानंद ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये थे टॉप वन टू ट्वेंटी क्वेश्चन। एक एक्स्ट्रा फैक्ट आपको बता देता हूँ गुरु अंगद देव से रिलेटेड। तो गुरु जो अंगद हैं इनका संबंध है गुरुमुखी लिपि से। अगर कभी पूछा जाए कि गुरुमुखी लिपि को किसने बनाया या किसने उसको प्रमोट किया, या गुरुमुखी लिपि से संबंधित कोई प्रश्न आता है, तो राइट आंसर रहेगा आपका गुरु अंगद। तो फ्रेंड्स ये थे one to twenty most important questions. Hopefully video अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप लाइक कीजिए। कोई डाउट या कोई क्वेश्चन आपको गलत फील हुआ हो तो कमेंट कर सकते हैं। बट सबसे पहले आप चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब आप जरूर कीजिए। और जितने भी टॉपिक्स हैं सभी आप कवर करवाए जा रहे हैं स्टैटिक जीके के, सभी का आप इंजॉय और फ़ायदा आप ले सकते हैं। Okay, thank you.